नमस्कार दोस्तों, Success Arrow यूट्यूब चैनल में मैं आर गौड़ आपका हार्दिक अभिनंदन, हार्दिक स्वागत करता हूं। एक बार फिर से हिंदी साहित्य के ट्रिकी इतिहास के साथ इस बार लेकर आया हूं नाथ साहित्य। पिछली बार हमने पढ़ा था कि हिंदी साहित्य के इतिहास को जिस तरह से पढ़ा जाना चाहिए उसके लिए सिद्ध साहित्य, नाथ साहित्य, जैन साहित्य, रासो साहित्य, लौकिक साहित्य और गद्य साहित्य। तो पिछले वीडियो में हम सिद्ध साहित्य पढ़ चुके थे, इस बार नाथ साहित्य हमने पढ़ा था। बौद्धों से सिद्ध और सिद्धों से नाथों का जो है वो उद्भव माना जाता है, अर्थात बौद्धों की ही एक शाखा को लेकर के सिद्ध चले और सिद्धों से कुछ बातों से अलग होकर के नाथ जो साहित्य है उसका प्रवर्तन माना जाता है। नाथ संप्रदाय के प्रवर्तक मत्स्येंद्र नाथ माने जाते हैं, जो अंतिम सिद्ध और प्रथम नाथ थे। ऐसी किंवदंती है कि मत्स्येंद्र नाथ जो है वो, क्योंकि हमने ये पढ़ा था कि सिद्ध साहित्यों के यहाँ पर सिद्ध संप्रदाय में पंचमकार की जो प्रवृत्ति है, जिसमें मांस, मत्स्य, मैथुन, मुद्रा, ये सब जो है उनके यहाँ प्रचलित थे। तो मांस, मैथुन, मुद्रा, इन सब के कारण से इनका चारित्रिक पतन होता गया। परिणाम स्वरूप यही चारित्रिक जो पतन है उससे गोरखनाथ, जो मत्स्येंद्रनाथ के शिष्य थे, इनका, इनको विरक्ति हुई और इनको लगा कि मेरे जो गुरु हैं वो किस तरह से इनका चारित्रिक पतन हो गया है। तो ये उन पंचमकार को त्याग करके और नारी को उपासना के जिस केंद्र में रख करके सिद्ध चले थे, उस नारी को उपासना के केंद्र से बाहर रखा। तो गोरखनाथ, जब प्रश्न पूछा जाता है कि नाथ साहित्य के आरंभकर्ता कौन है, तो वो है गोरखनाथ, जो पृथ्वीराज चौहान के समकालीन माने जाते हैं। हठयोग की साधना जो हमने पढ़ा था सिद्ध सिद्धांत पद्धति के अनुसार, जो पिछली बार पढ़ा था, जो गगन मंडल है, उस गगन मंडल के अंदर सूर्य और चंद्र, जिनको है और ठ कहा जाता है, और यही हठ योग कहलाता है। निवृत्ति मूलक का उपदेश दिया इन्होंने। निवृत्ति से अर्थ ये है कि मोह माया से दूर रहना, शारीरिक जो आवश्यकताएं हैं उनको दूर रखना, उनको महत्व नहीं देना, ये महत्वपूर्ण बात है। ये प्रश्न पूछा जाता है कि षटचक्रों वाला योग मार्ग किसने चलाया, तो गोरखनाथ जी ने। एक बार फिर से देख लेते हैं कि ये जो षटचक्रों वाला योग मार्ग है वो क्या है। आप फटाफट इस बात को समझें कि ईड़ा और पिंगला, जो हमारी नाभि होती है उसके नीचे की तरफ ईड़ा और पिंगला मानी जाती है। इन दोनों का जो मेल है उसे सुषुम्ना कहा जाता है। यहाँ कुंडलिनी को जागृत करना पड़ता है और फिर षट चक्रों का भेदन करना होता है। षट चक्रों के भेदन के पश्चात जो गगन मंडल की तरफ जाते हैं, त्रिकुटी जो होती है, जो दोनों नेत्रों के नासिका के ऊपर की तरफ, जहाँ जिसे शून्य कहा जाता है, वहाँ ध्यान लगाते हुए गगन मंडल में जहाँ सूर्य और चंद्रमा होते हैं, सहस्राक्ष होते हैं, ब्रह्मरंध्र होता है, उल्टा कमल होता है। तो ये षट चक्रों वाला जो योग मार्ग है वो गोरखनाथ जी ने चलाया था। बहुत महत्वपूर्ण बात, हजारी प्रसाद द्विवेदी ने नाथ पंथ को, नाथ संप्रदाय को सिद्ध मार्ग, योग मार्ग और सबसे महत्वपूर्ण अवधूत संप्रदाय, अवधूत मत आदि नामों से अभिहित किया। ये प्रश्न खूब पूछा जाता है, अवधूत संप्रदाय किसे कहा है? सिद्ध मार्ग इसे इसलिए कहा गया है क्योंकि सिद्धों के ही मार्ग को लेकर चले थे। बस थोड़ा सा अंतर ये था, पंचमकार का इन्होंने त्याग किया था, बाकी वही योग मार्ग। तो अवधूत संप्रदाय व अवधूत मत नाम किसने दिए? हजारी प्रसाद द्विवेदी ने। नाथ पंथ सिद्धों की ही विकसित परंपरा है, ये मानने वाले राहुल सांकृत्यायन। राहुल सांकृत्यायन ने ही सिद्धों की संख्या को चौरासी माना था। गोरखनाथ की रचनाएं पीताम्बर बड़थ्वाल के अनुसार चौदह है। ध्यान से सुने आप सभी, ये चौदह जो रचनाएं हैं मैं अभी आपको मात्र डेढ़ मिनट में इनको याद करवा दूंगा। सबसे पहले देखिए आप, क्योंकि नाथ संप्रदाय में और नाथ साहित्य जो है वो केवल गोरखनाथ का ही साहित्य, नाथ साहित्य है। गोरखनाथ जी के पास एक शिष्या आई और पढ़ने के लिए आई, तो गोरखनाथ जी ने सबसे पहले उसे शब्द सिखाया। सबसे पहले उसे शब्द सिखाया। शब्द सिखाने के बाद में जब कोई शब्द वाक्य में प्रयुक्त हो जाता है उसे पद कहते हैं। तो उसके बाद में पद, दूसरी जो रचना है वो है पद। पहली रचना शब्द, दूसरी पद। फिर दो तरह की मात्राएं सिखाई, पंच मात्रा और अभय मात्रा। वापस सुने, शब्द और पद दो तरह की बातें हो गई। जब शब्द वाक्य में प्रयुक्त होता है पद कहलाता है, तो शब्द और पद दो तरह की मात्रा होगी, पंच मात्रा और अभय मात्रा। शिष्या दर्शन, शिष्या जो है वो गोरखनाथ जी के दर्शन करने आई और पढ़ने के लिए आई, अध्ययन करने के लिए आई, तो उसे शब्द और पद दो तरह की मात्रा, पंच मात्रा और अभय मात्रा। दो तरह का ही उसे समय बताया कि तुझे सातों वार आना पड़ेगा और पंद्रह तिथि आनी पड़ेगी, तो सप्तवार और पंद्रह तिथि। कौन कौन सी बातें दो दो तरह की हो गई, शब्द और पद दो तरह के शब्द हो गए, दो तरह की मात्राएं हो गई, पंचमात्रा अभय मात्रा, दो तरह के समय हो गए, सप्तवार और पंद्रह तिथि। दो तरह का उसे ज्ञान करवा दिया, ज्ञान तिलक और ज्ञान चौतीसा। उस शिष्या को दो तरह का ज्ञान करवा दिया, ज्ञान तिलक और ज्ञान चौतीसा। ऐसा कहा जाता है कि मात्र ज्ञान होने से कुछ नहीं होता है, बोध भी होना चाहिए। तो आप देखें दो तरह का बोध, नरवे बोध, आत्मबोध। कौन कौन सी दो तरह की बातें हो गई? शब्द और पद दो तरह के, दो तरह की मात्राएं, अभय मात्रा और पंचमात्रा। दो तरह का समय हो गया, सप्तवार और पंद्रह तिथि। दो तरह का ज्ञान हो गया, ज्ञान तिलक और ज्ञान चौतीसा। दो तरह का बोध हो गया, नरवे बोध और आत्मबोध। जब इस तरह का बोध हो गया, पहले ज्ञान होता है फिर बोध होता है, तो उसके रोम रोम से और उसके प्राणों की जो सांकल से अज्ञान का अंधकार दूर कर दिया, रोमावली और प्राण सांकली। नेक्स्ट देखें अंत में, अंतिम रचना, जब मच्छिंद्र, जो इनके मत्स्येंद्रनाथ इनके गुरु थे, उन्हीं को मच्छिंद्र कहा जाता है, उनके प्रति गौरव का बोध हुआ गोरखनाथ जी को कि मैंने एक शिष्या को किस तरह से दर्शन देते हुए उसे भली भांति शिक्षित कर दिया। तो वापस देखें, शब्द पद दो तरह की मात्रा, पंचमात्रा अभिमात्रा, शिष्या दर्शन के लिए ही दो तरह का समय हो गया, सप्तवार पंद्रह तिथि। दो तरह का ज्ञान हो गया, ज्ञान तिलक और ज्ञान चौतीसा। दो तरह का बोध हो गया, नरवे बोध और आत्मबोध। दो तरह के ही रोम और प्राण हो गए, रोमावली और प्राण सांकली, जिससे ज्ञान का अंधकार दूर हो गया, प्राणों के से जो अज्ञानों की सांकल है वो खुल गई। और अंत में मत्स्येंद्र नाथ के प्रति गौरव हो गया, मच्छिंद्र गौरव बोध। गोरखवाणी के संपादक पीताम्बर बड़थ्वाल। जब भी सिद्धों से संबंधित प्रश्न पूछा जाता है, लगभग उत्तर राहुल सांकृत्यायन होता है, क्योंकि उन्होंने सिद्धों पर काफ़ी जो अनुसंधान किया था। जिस तरह से तुलसी के साथ नाम जुड़ा हुआ है राम गुलाम द्विवेदी का, उसी तरह से सिद्धों के साथ राहुल सांकृत्यायन का, उसी तरह से नाथों के गोरखनाथ जी के साथ पीताम्बर बड़थ्वाल, जो हिंदी साहित्य में प्रथम डिलिट माने जाते हैं। गोरखवाणी के संपादक पीताम्बर बड़थ्वाल। नाथों की संख्या नौ मानी जाती है और ये इतना महत्वपूर्ण नहीं है क्योंकि शुक्ल अलग मानते हैं, नगेंद्र अलग मानते हैं, हजारी प्रसाद द्विवेदी अलग मानते हैं। फिर भी मत्स्येंद्रनाथ, गोरखनाथ, गोपीनाथ, अजयनाथ, सिद्धनाथ, सती काणेरी, चरपटनाथ, चौरंगनाथ और भरथरी। एक शब्द व्याकरण की दृष्टि से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये अक्सर परीक्षा में आता है, भर्तृहरि, इसको शुद्ध इस तरह से लिखा जाता है, भर्तृहरि। नाथ पंथ के नाम, नाथ पंथ, सिद्ध मत, सिद्ध मार्ग, योग मार्ग, योग संप्रदाय, अवधूत मत, अवधूत संप्रदाय। और अगर ये प्रश्न आ जाता है तो इसमें उत्तर हजारी प्रसाद द्विवेदी होगा। नाथों को अवधूत मत कहा हजारी प्रसाद द्विवेदी ने। नाथ पंथ से ही भक्ति काल के संत मत का विकास हुआ। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। ये प्रश्न जब आता है और कई बार सिद्ध और नाथ दोनों ऑप्शन में आ जाते हैं। संत मत में कबीर जैसे संत कवियों ने बहुत सारी बातें सिद्धों से भी सीखी है, नाथों से भी सीखी है, लेकिन जितना नाथों का जो मार्ग या नाथ संप्रदाय की जो बातें संत मत में देखी जाती है वो सिद्धों से नहीं, क्योंकि जिस चारित्रिक सुचिता को लेकर संत मत चला था वो चारित्रिक सुचिता नाथ पंथ में मिलती है, सिद्धों के या नहीं। एक बहुत महत्वपूर्ण पंक्ति, गोरख जगायो जोग भगति भगायो भोग, ये तुलसीदास की पंक्ति है। गोरख जगायो जोग भगति भगायो भोग, ये प्रश्न भी खूब पूछा जाता है। नाथ साहित्य की प्रवृत्तियां, जैसा अभी अपन ने देखा था कि नाथ साहित्य जो है वो गोरखनाथ का साहित्य ही नाथ साहित्य है। और एक महत्वपूर्ण बात और जो यहाँ शामिल करना मैं भूल गया, ब्रज भाषा का आरंभिक रूप किन की रचनाओं में मिलता है? ये प्रश्न जब पूछा जाता है ब्रज भाषा का आरंभिक रूप, तो वो गोरखनाथ की रचनाओं में मिलता है। ब्रज भाषा का आरंभिक रूप गोरखनाथ की रचना में। नाथ साहित्य की प्रवृत्तियां, सिद्धों ने नारी को साधना के केंद्र में लिया था, जबकि नाथों ने नारी को साधना से बाहर रखा। ज्ञान का विशेष महत्व, गुरु का महत्व, पंचमकार का त्याग, हठ योग का उपदेश जो सिद्धों के यहाँ भी मिलता है, यहाँ पर भी मिलता है। भोग विलास की भर्त्सना जो सिद्धों के यहाँ नहीं मिलती है और यहाँ मिलती है। जो सिद्धों और नाथों में विशेष अंतर है वो ये है, उन्होंने पंचमकार को ग्रहण किया था और भोग विलास के मार्ग को लेकर वो चले थे। नाथों ने नारी को साधना से बाहर रखा, जबकि सिद्धों ने नारी को साधना से बाहर नहीं रखा था, केंद्र में लिया था। इसके अलावा वैदिक कर्मकांड का विरोध, ब्राह्मण धर्म का विरोध, ये सब नाथों के यहाँ भी मिलता है, सिद्धों के यहाँ भी था। लेकिन जो अलग बात है सिद्धों के यहाँ से, वो ये तीन बातें हैं। नारी को साधना से बाहर रखा, सिद्धों ने नारी को साधना के केंद्र में रखा, पंचमकार का त्याग, जबकि सिद्धों के यहाँ पंचमकार था, और भोग विलास की भर्त्सना, जबकि सिद्धों के यहाँ भोग विलास की भर्त्सना नहीं मिलती है। आप हमारे YouTube इस चैनल को सब्सक्राइब करें। एक से एक बढ़कर के धीरे धीरे आपको, जिन्होंने भी पिछले सात आठ वीडियो देखे हैं, मेरा दावा है उनको अब इसमें रसानुभूति होने लगी है। और सुझाव अवश्य दें, लाइक करें, कमेंट करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।